अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, जहाँ पे भी रहें हमेशा खुश रहें। अल्लाह ताला आपको हमेशा अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये है जी इवनिंग का टाइम और देखिए यहाँ पे थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है और लाइट्स ऑन हो चुकी हैं और बड़ा अच्छा एक व्यू है, बड़ा एक अच्छा सा वेदर है माशाल्लाह से। और रोड्स जो है उस पर गाड़ियाँ तो आलमोस्ट हर वक्त चलती रहती हैं। बाकी आप देखें सराउंडिंग्स में सारी चीज़ें कितनी प्यारी लग रही हैं और एक ब्यूटीफुल व्यू है। इस वक्त इवनिंग का व्यू वैसे भी जो है ना वो बड़ा प्यारा सा होता है, क्योंकि हल्की हल्की रोशनी होती है और लाइट्स जो है वो उस वक्त उसको और ज़्यादा ब्यूटीफुल बना रही होती हैं। तो आज जो है, आज का जो मेरी वीडियो है एक सिंपल सी वीडियो है, छोटी सी एक वीडियो है। मैं एक बहुत ही सिंपल जो है वो रेसिपी बनाने वाली हूँ आज, बहुत कम ऑयल में और बहुत कम स्पाइसेस में। और यहाँ चाहे तो आप एक बड़ा कप जो है वो डाल सकते हैं ऑयल, बड़े चम्मच दो खाने की डाल सकते हैं, जैसे हम खाना बनाते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से जितना डालना चाहे डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल लिया, ठीक है। एक छोटा कप जो है वो भी उसका चौथाई हिस्सा ये कह लें कि मैंने इतना सा ऑयल लिया। और एक मीडियम साइज़ का मैंने जो है वो प्याज ले लिया है, जिसे मैंने चॉप्ड शेप में कट किया है। और मैंने ऑयल गर्म होते ही कढ़ाई के अंदर जो है वो प्याज डाल दिया है। तो प्याज को मैं हल्का सा ब्राउन करूँगी और फिर उसमें मैं जो है वो एज़ यूजुअल जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड करूँगी और फिर बाकी चीज़ें इसके अंदर जाएंगी। तो ये देखिए जी, प्याज जो है वो हल्का सा ब्राउन हो चुका है। अब इसके अंदर जो है ये एक टीस्पून जो है वो जिंजर गार्लिक पेस्ट जाएगा। मैं बहुत कम चीज़ें रख रही हूँ यहाँ पे, मैंने खड़े मसाले जो है उनका भी इस्तेमाल नहीं किया। सर्दियों का सीज़न है तो आज मैं बनाने जा, जा रही हूँ काले चने, ठीक है। ये मैंने इसके अंदर एक मीडियम साइज़ का टमाटो डाल दिया, ठीक है। जो काले चने हैं वो हाफ़ के जी थे और उसको मैंने ओवरनाइट सोक किया था और सुबह जो है वो मैंने थर्टी मिनट्स में जो है ना उन्हें कुकर पे बॉयल कर लिया था। और जो उसका पानी है वही इसमें मैं ऐड करूँगी। और ये जो काले चने हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं। और साथ में मैं जो है वो boil rice कर रही हूँ वाइट। तो ये जो है ना जी बहुत ही इजी और बहुत ही क्विक और जल्दी से जो है वो मैं बनाने जा रही हूँ और बहुत कम स्पाइसेस में बना रही हूँ।
एक टीस्पून जो है वो टीस्पून से भी बल्कि कम मैंने इसमें रेड चिल्ली जो पाउडर है वो ऐड किया है। आप अपने हिसाब से इसमें खड़े मसाले भी डाल सकती हैं और गरम मसाला जो होता है वो भी डाल सकती हैं। सफ़ेद ज़ीरा, काली मिर्च, दालचीनी, वो जो आप डालना चाहें आप इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें खुश्क धनिया, ज़ीरा पाउडर, हल्दी, नमक, ये सारी चीज़ें ऐड की थी। तो ये मैंने वन फोर्थ टीस्पून का जो है वो हल्दी ऐड कर दी है और इसको मैं हल्का सा फ्राई करूँगी और थोड़ा सा पानी डालूँगी ताकि हमारे मसाले जो हैं वो जले नहीं। और ये मैंने इसमें नमक ऐड किया थोड़ा सा, क्योंकि मैंने जो है वो चने बॉयल करते हुए भी उसमें थोड़ा सा नमक डाला था और राइस बॉयल करते हुए उसमें भी नमक ऐड करूँगी। इसमें मैंने ग्रीन चिल्ली ऐड कर दी है। ग्रीन चिल्ली आप जितनी ज़्यादा मर्ज़ी ऐड करें वो बहुत ही बेनिफिशियल होती है। तो ये चने हैं जो मैंने ओवरनाइट सोक्ड करके इनको बॉयल कर लिया था, तो ये मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। इसमें आप बहुत थिक ग्रेवी भी रख सकते हैं। जैसे मैंने वन मीडियम साइज़ प्याज यूज़ किया, आप टू मीडियम साइज़ के प्याज ले सकते हैं, टू मीडियम साइज़ के जो है वो आप टमाटो ले सकते हैं। मैं बहुत कम ग्रेवी में बनाना चाह रही थी इसको और मैं boil rice के साथ बना रही थी, बहुत ही कम स्पाइसेस और बहुत ही कम ऑयल के साथ मैं इनको बना रही थी। और ये बहुत ही हेल्दी होते हैं, ठीक है। ये मैं आपको बता दूं कि ये हमारी बॉडी में, ये देखें, ये बिल्कुल गले हुए हैं, ठीक है। तो एक तो ये मतलब नेमुल बदल हैं, अगर आप कहें मटन का, ठीक है, बहुत एक्सपेंसिव नहीं है, तो उस लिहाज से भी अच्छे हैं, ठीक है। तो इनका इनकी ये मैंने चावल डाल दिए इसके अंदर बॉयल होने के लिए। तो यखनी जो है इन ब्लैक चना जो है उसकी वो बहुत ही यूज़फुल होती है सर्दियों में। आ, अगर किसी को ठंड है या जो भी है तो ये ब्लड भी जो है ना पैदा करते हैं अगर हम ब्लैक चने जो है इनकी बात करें। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरह से जो है वो इसकी बुनाई कर लूँगी। आप देख सकते हैं कि इसमें मैंने ऑयल जो डाला है वो बिल्कुल बराए नाम है, क्योंकि मैं कोशिश कर रही हूँ अपने खाने में कि मैं रेड चिली को जो है वो बिल्कुल स्किप कर दूँ, क्योंकि रेड चिली जो है अब जो खाने पीने के शौकीन हैं वो तो खाते हैं और वो तो खाएंगे डेफिनेटली, और खाना भी चाहिए। तो लेकिन मेरे ख़्याल में जो है ना, अगर हम अपनी डाइट में से ये जो पानी था मैंने बॉयल किया था, उसमें जो पानी था वो मैंने इसमें पानी डाला था, और अब उसी पानी से, क्योंकि वो कच्चा पानी नहीं था, वो पका हुआ पानी था, उसी पानी को थोड़ा सा और मैंने बॉयल कर लिया था। मतलब चने इसके अंदर डाल के फिर इसके अंदर चनों को अच्छी तरह से फ्राई जो है ना वो आप ज़रूर कर लें, उसकी भुनाई अच्छी तरह से होना ज़रूरी होती है। तो ये ऑलमोस्ट रेडी है। इसमें मैंने अभी सब्ज़ धनिया जो है वो कट करके डाल दिया।
तो ये देखिए इसके ऊपर ज़रा भी ऑयल नहीं आया क्योंकि अब मैंने देसी घी जो है उसको भी ऐड नहीं किया है अपने खाने में। तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं स्पाइसेस बहुत ही कम कर दूँ। तो मेरे राइस जो हैं वो भी बॉयल हो चुके हैं। तो ये बहुत ही जल्दी से बने थे क्योंकि जब हम इसे बॉयल होने के लिए रखते हैं तब तो उसमें इतना टाइम नहीं लगता ना। तो ये फीके फीके से इसलिए हैं क्योंकि मैंने इसमें स्पाइसेस बहुत कम डाले हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल जो है वो एक हेल्दी फ़ूड है, ठीक है। आप इसको एज अ सूप पिएँ, चने जो हैं वो खाएँ। अगर आपने रोटी के साथ खाने हैं तो वो जैसे मैं फ्राई कर रही थी उस तरह से भी अच्छे हैं, लेकिन इसका जो है ना ये जैसे शोरबा है या जिसकी यखनी है वो बहुत अच्छी होती है हेल्थ के लिए। तो आप इसे ज़रूर बनाएं, वीक में एक दफ़ा तो ज़रूर बनाया करें और इसको खाया करें क्योंकि ये बॉडी के लिए अच्छे हैं, बहुत ही अच्छे हैं। इनमें जो है ना बहुत ज़्यादा ताकत होती है, ब्लड भी पैदा करते हैं बॉडी के अंदर और भी इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो अभी मैंने इसमें थोड़ा सा जो है वो गरम मसाला पाउडर फॉर्म में नहीं था, मैंने थोड़ा सा क्रश करके रखा हुआ है, तो वो पाउडर जो है वो मैंने इसके अंदर डाल दिया है। हालांकि मेरा दिल नहीं था कि मैं बिल्कुल भी ऐड करूं। तो अब ये बिल्कुल तैयार है। तो ये डिश आउट मैंने कर दिए, थोड़े से मैंने अपने लिए लिए। तो ये वाइट में इसमें मैंने इसका शोरबा डाला और ये है चने मज़ेदार, मुझे तो बहुत मज़ा आया खा के। तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी और आपको मेरे बनाने का तरीका कैसा लगा और कम स्पाइसेस में ये खाना कैसा लग रहा है। और मुझे इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह ताला नई वीडियो के साथ आपके साथ मुलाकात होगी। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।